हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों आज के इस वीडियो में दिल्ली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में जो फॉरेस्ट गार्ड की एक तारीख से सात तारीख तक यानी एक मार्च से सात मार्च तक परीक्षा चला है, उसकी मिनिमम कट ऑफ के बारे में बताने वाला हूं मैं। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों का काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आ रहा है कि कम से कम से कम कितना नंबर हो कि आपका सिलेक्शंस होने की चांसेस है। यह मतलब है कि नॉर्मलाइजेशंस का नंबर यदि उसमें जोड़ दिया जाए तो आप लोगों का सिलेक्शंस होने की ज़्यादातर संभावना बन जाए। लोग यहाँ पर समझिए कि मिनिमम कहने का मतलब क्या है। दोस्तों मिनिमम कहने का मतलब बेसिक है कि आपका इतना नंबर मिनिमम होना ही चाहिए कि आपका सिलेक्शंस के चांसेस बनते हैं वहाँ से। आप यदि उससे भी नीचे हो जाते हो तो आप लोग नॉर्मलाइजेशंस पर भी भरोसा मत रखिए, आप लोग छट सकते हो वहाँ से भी। लोगों को ये भी रिजल्ट की डेट के बारे में भी वीडियो को एंड में मैं बताऊंगा। आप लोग कंप्लीट वीडियो को देखते रहिए। वीडियो तक आप लोग वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे दोस्तों आप सभी को हर एक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। यहाँ पर देखिए कि जनरल वालों का मिनिमम कितना नंबर होना चाहिए। दोस्तों यदि आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हो और 115 प्लस आपका नंबर है या फिर कह लीजिए कि 110 प्लस आपका नंबर है तो आप लोगों का नॉर्मलाइजेशंस में नंबर बढ़ सकता है। 10 से 15 नंबर या फिर आप लोग कह लीजिए 20 नंबर बढ़ जाएगा और आपका सिलेक्शंस हो सकता है। यहाँ पर दोस्तों नेक्स्ट बात कर लेते हैं ओबीसी वालों का। यहाँ पर समझिएगा मिनिमम के बारे में मैं बता रहा हूँ, यदि आपका नंबर 100 प्लस है यानी 100 से नीचे नहीं है, उससे ऊपर ही है, तो आप लोग मान लीजिएगा कि आपका नॉर्मलाइजेशंस के थ्रू नंबर बढ़ सकते हैं और सिलेक्शंस में आ सकते हो। आप लोग आप लोग अपना रिजल्ट जरूर वेट करिए और फिजिकल का प्रिपरेशंस भी तैयार कर सकते हो। कि यदि कोई कैंडिडेट एस सी एस टी है तो उनका कितना नंबर मिनिमम होना चाहिए। दोस्तों यदि 90 प्लस उनका नंबर आ रहा है, कोई S C S T candidate है, उसका नॉर्मलाइजेशंस के थ्रू नंबर अच्छे खासे बढ़ते हैं तो उनका सिलेक्शंस होना चांसेस बढ़ जाएगा। यहाँ पर अगर बात कर लिया जाए ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट का, दोस्तों यहाँ पर समझिएगा कि 95 प्लस यदि उनका नंबर आ रहा है दोस्तों, तो दोस्तों आप लोगों का नॉर्मलाइजेशन के थ्रू नंबर जब बढ़ेंगे तो आप लोगों का सिलेक्शन का चांसेस बन सकता है। उससे नीचे दोस्तों यदि कोई कैंडिडेट का नंबर आ रहा है तो आप लोग मान के चलिएगा कि आपका बहुत कम नंबर है, बहुत कम चांसेज है कि आपका सिलेक्शन हो जाए। आपका बहुत कम सीट भी है, इसमें 200 प्लस सीट केवल है। दोस्तों अच्छा खासा प्रेजेंटेशन लोगों का बना है तो इससे ज़्यादा कम कट ऑफ नहीं बन सकता। दोस्तों आप लोगों के कट ऑफ के बारे में पूरा हमने इन्फॉर्मेशन एक वीडियो में दिया था, वो दोस्तों एग्जैक्टली दिया था, लेकिन दोस्तों ये जो मैंने बताया वो मिनिमम बताया है, वो सबसे मिनिमम बताया हूँ। यदि इससे भी कम किसी का नंबर आ रहा है तो उसका सिलेक्शन के चांसेस दोस्तों बिल्कुल बहुत कम है, लेकिन दोस्तों इससे प्लस में है जो उसका सिलेक्शन का चांसेस दोस्तों 99% बन जाता है। तो इसका रिजल्ट दोस्तों बहुत जल्द से जल्द घोषित करने की संभावना है। रिजल्ट दोस्तों अप्रैल के लास्ट वीक या फिर मई के फर्स्ट वीक में आने की पूरी संभावना। अगर बात किया जाए इसकी फिजिकल तो मई के थर्ड वीक या सेकेंड वीक में इसकी फिजिकल भी आयोजित कराई जाएंगे। दोस्तों इसके रिगार्डिंग कोई डाउट हो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कीजिएगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे। Thank you, thank you.